ये कहानी है एक छोटे से गाउं के गरीब लड़के मोहन की। मोहन अपने माँ पापा के साथ रहता था। उसके पापा एक किसान थे और दिन रात खेतों में मेहनत करते थे। लेकिन फिर भी उनकी कमाई से बस दो वक्त का खाना ही हो पाता था। जब दीवाली का त्योहार पास आया तो गाउं के सभी लोग अपने अपने घरों को सजाने में लगे थे। बच्चों के नए कपड़े बन रहे थे, मिठाईयां बनाई जा रही थी और घरों में दिये जलाने की तैयारी हो रही थी। मोहन भी दीवाली का बेसबरी से इंतजार कर रहा था। उसके दोस्त उसे अपने नए कपड़े और पटाखे दिखाते और उत्सह से दीवाली की बातें करते। मोहन मन ही मन बहुत खुश था, लेकिन उसे यह भी पता था कि उसके पापा के पास इतने पैसे नहीं है कि वह नए कपड़े या पटाखे खरीद सके। दीवाली की शाम आई, पूरे गाउं में रोशनी और खुशियों का माहौल था। मोहन का घर खाली और अंधेरे में था, क्योंकि उनके पास दिये और तेल खरीदने के पैसे नहीं थे। मोहन उदास होकर अपने घर के बाहर बैठ गया और आसपास के घरों को देखता रहा। तभी उसके पापा ने आकर उसे समझाया, बेटा, दीवाली का असली मतलब तो दिल में रोशनी फैलाना है, खुशियों का त्योहार बाहर की चीजों से नहीं, अपने मन की अच्छाई से मनाना चाहिए। मोहन ने अपने पापा की बात समझी और मुस्कुराते हुए अंदर गया। उसने अपनी मा की मदद से घर के आंगन में रखी मिट्टी से छोटे-छोटे दिये बनाए। फिर उसने पुराने कपड़ों से बाती बनाई और तेल की जगह सरसों का तेल डाला। जब मोहन ने उन दियों को जलाया तो उसके छोटे से घर में एक प्यारी सी रोशनी फैल गई। मोहन का दिल खुशियों से भर गया।